आप देखना शुरू कर चुके हैं capital TV Bihar और मैं आपके साथ सरोज सिंह। देखिए, राजनीतिक शख्सियतों के साथ तो आप हमको देखते ही रहे हैं, लेकिन अभी Bihar का आकर्षण क्या है? Bihar का आकर्षण है गोलू टू। गोलू टू क्या है? तो एक ऐसा bhainsa जिसकी कीमत जान के ही आप हैरान हो जाएंगे। देखिए, 10 करोड़ रुपए इसकी कीमत लगाई जा चुकी है, लेकिन इनके जो मालिक हैं इनको देने से मना किया कि इतनी अनमोल संपत्ति हम 10 करोड़ में आपको नहीं दे सकते, आपको थोड़ा सा इसमें संशोधन करना पड़ेगा, दाम आगे बढ़ाना पड़ेगा। तो गोलू टू अभी Bihar में एक आकर्षण का केंद्र है। तो जानते हैं इसके बारे में कि क्या-क्या इसकी खासियत है, इसकी माँ कितनी दूध देती थी और इसके जो दादा थे गोलू वन वो कहाँ थे और उनकी क्या खासियत थी। तो हमारे साथ हैं जो इनके केयर टेकर हैं राजकुमार जी, वो हमारे साथ हैं। उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि क्या खासियत है गोलू टू की जो इतना बड़ा आकर्षण है और इसका जो दाम है वो इतना हो गया है। तो बताइए राजकुमार जी की क्या खासियत है इसकी, दाम इतना क्यों है 10 करोड़ रुपए इसका?
सर जी, ये गोलूवन का पोता है और जो इसकी जो भैंसें आती है, कट्टी आती है, वो स्टार्टिंग में 18, 19, 20 लीटर से दूध कवर करती हैं। आठ बच्चे आते हैं और ये प्योर मुर्रा नस्ल से वो है।
तो इसकी जो इसके जो दादा थे जिसको गोलू वन कहा जाता था, उनकी क्या खासियत थी?
वो एक भारत में हिंद केसरी हुए हैं।
अच्छा।
और भारत का एक सबसे जो शौक जगाने वाला बहुत अच्छा पशु था और हमारे हरियाणा में उसी की देन है।
तो ये Bihar के जो वेटरनरी कॉलेज में पशु मेले में आप इसको लेके आए हैं, इसके पीछे क्या है? Bihar सरकार ने आपको अप्रोच किया या आप खुद लेके आए इसको?
अप्रोच किया, सरकार ने बुलवाया जी कि ऐसी नस्ल भी हरियाणा में है ताकि इसके सीमन लेकर ऐसी नस्ल Bihar में भी पैदा हो सकती है और Bihar सरकार से सीमन जो हम सीमन भी साथ लेकर आए हैं।
अच्छा, तो ये खा, इसका भोजन क्या है, डाइट क्या है, क्या खिलाते हैं इसको आप?
डाइट तो जी इसको जैसे गेहूं का दलिया, चना और दस किलो दूध और दूसरे तीसरे दिन पंद्रह दस किलो सेब।
दस किलो
तो कितना खर्चा हो जाता होगा, 2000 3000 इसके खाने पर कितना खर्चा होता
हाँ, इसका पाँच हजार तीन हजार रुपये खर्च है डेली का खर्च है।
है? रोज का खर्च है इसके खाने पे।
हाँ, खाना।
पांच बंदे भी हैं जी साथ में।
अच्छा, तो दूसरी बात, इसके जो रख रखाव है इसमें क्या खास ध्यान रखते हैं इसका?
इसका जी माल बॉडी मसाज करते हैं, हर हफ्ते इसकी सेविंग करते हैं और इसको पाँच चार किलोमीटर घुमाते हैं और ये इसी कमरे में रहता है।
अच्छा, तो गोलू वन हो गया, गोलू टू हो गया, गोलू थ्री भी कहीं है कहीं?
नहीं, गोली इसका बाप था।
है जी हमारे पास है।
अच्छा,
पी चार सौ तिरासी वो गोलू का बेटा था, उसी का बेटा ये गोलू टू है।
गोलू टू है।
हाँ।
गोलू थ्री अभी है क्या?
है हमारे पास जी।
गोलू थ्री है, है।
गोलू थ्री है।
हाँ दो साल की एज है उसकी वही।
अच्छा, गोलू थ्री दो साल का है, अभी हरियाणा में है, उसको अभी लेके नहीं आया।
अरे नहीं, इसका बेटा है।
नहीं लेकर नहीं आए।
नहीं, अभी वो बच्चा है, वो अपनी कैटेगरी में पंजाब में अपने कैटेगरी में तो फर्स्ट आया है और जो बड़े बुलों में वो थर्ड आया है।
तो ये जो सीमन इसका बेचते हैं आप, उसकी कीमत क्या होती है, कैसे दूसरे लोग ले सकते हैं इसको?
हरियाणा में पाँच सौ रुपये है जी।
हम तीन सौ रुपये इसके सीमन का रेट है।
यहाँ निकाल लिया हमने तीन सौ रुपये।
हरियाणा में हम पाँच सौ रुपये का सेल करते हैं, लेकिन बिहार उसमें हम तीन दो सौ रुपये कम कर रखे हैं ताकि यहाँ की नस्ल सुधार हो,
तो क्या लगता है बिहार आके आपको कितना फ़ायदा मिलने वाला है और इसका कितना नाम होने वाला है?
ताकि इसका नाम हो, बिहार में इसकी नस्ल चलेगी और इसके सीमन भी चलेंगे। हो सकता अच्छी नस्ल पैदा बिहार में भी होगी।
तो ये हमारे साथ हैं गोलू टू। आप देख रहे हैं कि पंद्रह करोड़ इसका दाम रखा गया है। बहुत ऑफर भी आए हैं, दस करोड़ के भी ऑफर है, बारह करोड़ के भी ऑफर है। कितने में ये बिकेगा ये कहना तो मुश्किल है, लेकिन इसकी जो खासियत है और इसके जो सीमेंट की क्वालिटी है उसको लेके बिहार सरकार भी प्रभावित है और बिहार सरकार ने विशेष आमंत्रण पर इसको बुलाया है ताकि बिहार में जो पशुओं की कैटेगरी है उसको सुधार किया जा सके, उसको अच्छा बनाया जा सके और इसके देखा देखी और भी जो अच्छे अच्छे नस्ल के पशुएं हैं वो बिहार आए और यहाँ पे उसके स्टैंडर्ड को ठीक ठाक किया जा सके। आपको बता दें गोलू वन के बारे में हम आपको बता चुके थे, गोलू टू तो सामने है, गोलू थ्री भी आ चुका है, उसकी उम्र अभी दो साल ही है, वो भी लाजवाब है। और बता रहे हैं इनके जो टेकर राजकुमार जी कि गोलू थ्री जो है वो किसी मायने में गोलू टू से कम नहीं है। हो सकता है अगले साल मेले में गोलू थ्री से भी हम आपको रूबरू कराएं। कैमरामैन राकेश के साथ हम सरोज सिंह, धन्यवाद, नमस्कार।